हेलो दोस्तो मैं हूँ रिश्केश और आप देख रहे हैं स्पोर्ट्सकॉप से महेंगे खिलाडी बन के आया था तक चिंग्समों पंजाब ने उनको आठ करोड की प्राइस पॉइंट की पॉइंट की पॉइंट की पर उठाया था और सबसे में बात यह कि अब तक आज तक सिर्फ एक लिस्टे मैच खेला जी हां उनके एक स्पीरियों सिर्फ एक पर उनको आठ कर जाते हैं तो वरुन चक्रवरती से बहुत जाद उमीदे होंगी टिंग्समों पंजाब को कि वह उन्हें एक ही लिस्टे मैच खेला है अब तक पर उमीद है कि अच्छा परफॉर्म करेंगे और जब इता अच्छा मौंड दी है गिंग्समों पंजाब ने खेलने का मौका नहीं मिला लिकरस पूरें की पैचान है उनकी हाड हिटिंग यूँ तो वो टॉप ओडर की बैट्समन है पर पंजाब के अंदर उनका रोर होगा नीचे आगे फिनिशिंग रोल करना अगर उनको मौका मिलता है तो उन्होंने भी अब तर सिर्फ एक इंटर पूरन फिट बैटते हैं तो टॉप ओडर के प्लेयर है पर वो फिनिशिंग बहुर अची करते है इस बाद बंगलादेश में लिक के अंदर ही बहुत अच्छा खेलते हैं तो पंजाब को बहुत अमीदों की निकलास पूरन से अगर हम तीसरे प्लेयर की बात करते हो भी कि सब्सक्राइब करेंगे अगली हम बात करते हैं जो की इंडियन आ रही है शिवम दूबे की तरफ से शिवम दूबे को सब्सक्राइब को बैंगलाओर ने खरीद है साड़े पाच करोड़ रुपे का माउंट में शिवम दूबे मुंबई की तरफ से रेंट्जी ट्रॉफी खेलते हैं और इस साल उनका नोटीस में तब आ है जब उनकी में बात करते हैं और उनकी में बात करते हैं उनका बैटि सब्सक्राइब के साथ जरूर से काफी काम के होंगे शिवम दूबे और इस बैटिंग के अंदर हिटिंग करने की फिनिशिंग में और तीन चार अच्छे हो डालने की पूरियू मित करें का बैंगलोर तो शिवम दूबे एक बहुत एक्साइटिंग प्रोस्पेक्ट है वेस्टिंडी से लगना डेब्यू किया और स्विंग बॉर्निंग सा रोहिश शर्मा और शिकर्दवन दोनों को बहुत परेशान किया ओशियन थोमस की यूएस भी यह है कि वो एक सो पचास के उपर छेओ बॉल अच्छन जी है उन्होंने रिकॉर्ड है कि वो एक ओवर की हर बॉल एक सो पचास की उपर डाल सकते है तो इतना हाइप पेस बॉलर को काफी जादा सूट भी करती है और जौफरा आर्चर अलडेडी उनके साथ है तो यह काफी जादा लीजल कॉमिनेशन हो का राजिस्तान रोयल के लिए और इतना पेस बॉल जो एक सो पचास की पर सिर्फ उनकी 23 साल की उम्हार है और उसके अंदर उनको इतने सारे रिकॉर्ड दिये वेस्ट इंडीस का उनको काफी ज्यादा अलग्यांग प्रॉमिक सम्माना जा रहा है एक सो पचास से उपर क्योंगी स्ट्रेक रहती है वह नोटिस में तब है जब उनने इंडिया में आ तो RCB की बैटिंग का रुकना बहुत मुश्किर होने वाला है इस साल वी तो मुझे उमीद है कि वीडिया को पसंद आई होगे अगर पसंद आए विडियो लाइक जुरू से कर दीजिएगा अगर कोई अच्छा डेब्यो कर आपको पता है तो कमेंट सेक्शन बताएगा आ आप किसको डेब्यो के लिए के एक्साइड है सब्सक्राइब कीजिएगा इस तरह के स्पोर्ट्स इंटेंट के लिए और याद रखिएगा स्पोर्ट्स नहीं तो कुछ नहीं